महीनों से परिचय। चाचा, हमारे स्कूल में 23 नवंबर को स्कूल स्थापना दिवस मनाया जाएगा। चाचा, ये नवंबर क्या है? वह कब आता है? वह सप्ताह वीक का कौन सा दिन है? कैसे पता चलेगा?
छोटू, यह सब जानने के लिए तुम्हें कैलेंडर समझना पड़ेगा। दोस्तों, इस वीडियो में एक साल, वन ईयर के बारह महीनों, ट्वेल्व मंथ्स के नाम और दिनों, डेज़ से परिचित होंगे। तुम जानते हो कि एक सप्ताह में सात दिन, यानी वन वीक में सेवन डेज़ होते हैं। जैसे कि सोमवार, मंडे, मंगलवार, ट्यूसडे, बुधवार, वेनसडे, बृहस्पतिवार, थर्सडे, शुक्रवार, फ्राइडे, शनिवार, सैटरडे और रविवार, संडे।
हाँ चाचा, जानता हूँ।
छोटू, ऐसे ही एक साल में बारह महीने यानी वन ईयर में ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। कैलेंडर का पहला दिन हमेशा एक जनवरी जनवरी से शुरू होता है। और आखिरी दिन इकतीस दिसंबर दिसंबर होता है।
हम्म तो पहला महीना जनवरी जनवरी और आखिरी महीना दिसंबर दिसंबर है। इन दोनों महीनों के बीच में कौन कौन से महीने मंथ्स होते हैं?
देखो, एक साल में बारह महीने होते हैं, जैसे कि पहला जनवरी जनवरी, दूसरा फरवरी फेब्रुआरी, तीसरा मार्च मार्च, चौथा अप्रैल अप्रैल, पांचवा मई मई, छठा जून जून, सातवां जुलाई जुलाई, आठवां अगस्त अगस्त, नौवां सितंबर सितंबर, दसवां अक्टूबर अक्टूबर।
ग्यारहवा नवंबर नवंबर और बारहवा दिसंबर दिसंबर।
चाचा, एक महीने में कितने सप्ताह होते हैं?
छोटू एक महीने में चार सप्ताह और कुछ दिन होते हैं।
चाचा, हर महीने में कितने दिन होते हैं?
हर महीने में दिनों की संख्या अलग अलग होती है, जैसे कि जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर महीने लंबे हैं। इन सभी महीनों में 31 दिन होते हैं। अप्रैल, जून, सितंबर और नवंबर छोटे महीने हैं। इन सभी महीनों में 30 दिन होते हैं।
अरे, आपने फरवरी महीने में कितने दिन होते हैं ये तो कहा ही नहीं।
छोटू, फरवरी सबसे छोटा महीना है। सामान्य रूप से फरवरी में 28 दिन होते हैं, पर हाँ, चार साल में एक बार फरवरी में 29 दिन होते हैं, क्योंकि पृथ्वी को सूर्य का एक चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे लगते हैं। हर साल के बचे हुए छह घंटे को चौथे साल में जोड़ा जाता है, जिससे चौथे साल फरवरी में 29 दिन होते हैं, जिसे लीप वर्ष कहते हैं।
चाचा, बारह महीनों के दिनों को जोड़ने से कुल कितने दिन होते हैं?
बारह महीनों के दिनों को जोड़ने से कुल तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। और हाँ, लीप वर्ष में बारह महीनों के दिनों को जोड़ने से तीन सौ छियासठ दिन होते हैं।
चाचा, मेरे स्कूल में तेईस नवंबर के दिन स्कूल स्थापना दिन है, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि तेईस नवंबर को कौन सा दिन आएगा?
देखो छोटू, यह नवंबर 2019 का कैलेंडर है। यहाँ ऊपर की तरफ दिया हुआ हर अक्षर सप्ताह के दिनों के नाम दर्शाता है, जैसे कि रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार।
हाँ, इन सात दिनों के समूह को एक सप्ताह कहते हैं।
हाँ छोटू, देखो कैलेंडर में सप्ताह के दिनों के नाम के कॉलम में जो भी तारीख आती है उस दिन वही दिन होता है।
हम्म, नवंबर महीने में तेईस तारीख शनिवार के कॉलम में है।
हाँ तो तेईस नवंबर को शनिवार है।
अब समझा। हमारे स्कूल में 23 नवंबर को शनिवार के दिन स्कूल स्थापना दिवस मनाया जाएगा।
हम्म छोटू, ये बताओ कि तुम्हें साल के महीनों के बारे में क्या क्या याद रहा?
एक महीने में चार सप्ताह और कुछ दिन होते हैं और एक साल में बारह महीने होते हैं। जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर महीने में इकतीस दिन होते हैं।
हाँ और अप्रैल, जून, सितंबर और नवंबर महीने में तीस दिन होते हैं। छोटू, फरवरी में कितने दिन होते हैं?
फरवरी में 28 या 29 दिन होते हैं।
शाबाश, अब ये बताओ, एक साल में कितने दिन होते हैं?
एक साल में तीन सौ पैंसठ या तीन सौ छियासठ दिन होते हैं।
छोटू, अब तो तुम्हें कैलेंडर में महीने और दिन कैसे देखते हैं, वह आ गया ना?
हाँ चाचा, बहुत अच्छे से आ गया।
शाबाश छोटू। दोस्तों, इस वीडियो में आप साल, ईयर के 12 महीनों 12 मंथ्स के नाम और दिनों, डेज से परिचित हुए। अगले वीडियो में हम 12 महीनों से जुड़ी दिलचस्प बातें जानेंगे।